Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सम्मिलित अवर अभियंता व उपवास्तुविद परीक्षा 2016 के परिणाम के बारे में। आप सबको पता होगा कि 2016 जेई का जो आपका रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। उससे संबंधित न्यूज़ भी है एक पेपर में, वो आप देख लीजिए कि क्या है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने सम्मिलित अवर अभियंता एवं उप वास्तुविद सामान्य चयन प्रतियोगितात्मक परीक्षा 2016 की लिखित परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया गया है। आयोग ने अलग अलग श्रेणी के लिए कट ऑफ़ भी जारी किया है। आयोग ने विभिन्न विभागों में रिक्त अवर अभियंता सिविल, विद्युत यांत्रिकी, उपवास्तुविद के चार सौ छियासी और तकनीकी सहायक के तीन पदों सहित कुल जो है 489 पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी किया था। लेकिन संबंधित विभागों की ओर से अवर अभियंता विद्युत के सत्रह, अवर अभियंता सिविल के जो हैं 80 और उप वास्तुविद के छह पद सहित कुल 130 पदों का अधियाचन वापस ले लिया गया था। आयोग की ओर से कुल 386 पदों पर आयोजित भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी किया गया है। 86 पदों के सापेक्ष लिखित परीक्षा के स्कोर के आधार पर श्रेणीवार दो गुना समान कट ऑफ़ अंक प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों को शामिल करते हुए कुल 2571 अभ्यर्थियों को उत्तीर्ण घोषित कर दस्तावेज़ मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो दस्तावेज़ सत्यापन के लिए पात्र घोषित किया गया है। आपको यहाँ पे जानने वाली बात यह है, इसको लेके कंफ्यूजन हो सकती है आपको समान अंक पाने वाली। समान अंक का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए आप आप देखे होंगे 400 के जो भी आपका कट ऑफ़ जारी किया गया है, उसमें जैसे मान लीजिए किसी के सेम सिमिलर नंबर है दशमलव के जो डेसिमल नंबर होते हैं, जैसे मान लीजिए यहाँ पे एक एग्जांपल फोर पॉइंट थ्री फोर किसी का है, सेम किसी का और का है, तो ये डेसिमल के नंबर लगभग दो डिजिट तक लेते हैं, उन सबको बुलाया गया है, इसीलिए लिखा है दो गुना जो समान कट ऑफ़ है, इसी वजह से जो है कैंडिडेट की संख्या जो है दो गुना से भी ज़्यादा आपको समझ में आ रही होगी कि सिर्फ़ जब दो गुना है तो दो हज़ार पाँच सौ इकहत्तर अभ्यर्थी कैसे हो गए, ठीक है। आइए आगे देखते हैं। आयोग के सचिव अवनीश सक्सेना के अनुसार अभ्यर्थियों के परिणाम का कट ऑफ़ आयोग की वेबसाइट आपको पता है, वेबसाइट पे दिया गया, आप सब लोग देख भी चुके होंगे। यह अंतिम चयन परिणाम नहीं है, ध्यान रखेंगे। चयन का अंतिम परिणाम अभिलेख परीक्षण के बाद घोषित किया जाएगा। देखिए, यह कोई इंटरव्यू नहीं है और आप लोगों के जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है उसके बाद एक फाइनल कट ऑफ़ दिया जाएगा कि क्या हो सकता है। और इतने कैंडिडेट्स जाते हैं, किसी न किसी के कैंडिडेट्स के क्या होते हैं, मार्कशीट सर्टिफिकेट में कोई प्रॉब्लम होती है, कुछ ऐसी दिक्कतें आती हैं तो जो है कैंडिडेट्स वहाँ पर भी कम हो जाते हैं। और इन, इसमें जितने भी अभ्यर्थियों के नाम आए हैं, दो हज़ार पाँच सौ इकहत्तर कैंडिडेट हैं जो, उसमें से आपको पता है कि सभी को तो जॉब इसमें नहीं मिलेगी, ठीक है? जितनी पद है सिर्फ़ मिलेगा तो उतनों को ही, लेकिन आप के ने जितना भी एग्ज़ाम दिया था उतना बेहतर आप कर चुके हैं। अब आप अपने अच्छे से सब कुछ डॉक्यूमेंट्स लेकर जो है अपना जाइए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, बाकी चीज़ें खुद ही पता चलेंगी कि कितने लोग सेलेक्ट हो रहे हैं, ठीक है? और हाँ जिन लोगों की गैपिंग होगी, कुछ भी होगा, अपना जो उससे रिलेटेड एफिडेविट जो भी बनता है, वो सब कुछ आप बनवा के ले के तभी जाइएगा। और जिन लोगों ने, ने जैसे आप लोग के जो पॉलीटेक्निक के जो होती है सर्टिफिकेट और डिप्लोमा दो होता है ना, मिलता है आपको, ठीक है? जिन लोगों के ना मिले हों वो अपने कॉलेज से संपर्क करिए, उसको ले लीजिए, तभी दोनों चीज़ें लगेंगी आपकी। और आपके हाई स्कूल की जो मार्कशीट सर्टिफिकेट, देखिए जो लोग, जैसा कि बीच में ऐसा हुआ था, जैसे मान लीजिए 2007 की बात है या बीच में, तो आपके मार्कशीट सर्टिफिकेट दोनों एक में आते थे प्रिंट होके हाई स्कूल में, ठीक है? बाद में वो अलग अलग हो गए, तो जिनके अलग अलग हैं वो दोनों चीज़ें लेके जाएंगे, जिनके एक में है वो अपना एक ही ले जाएंगे। और जितने भी चीज़ें आपके डॉक्यूमेंट्स में यूज़ हो रही होंगी, सबकी फ़ोटो कॉपी भी आपके पास होनी चाहिए, फ़ोटो होनी चाहिए, रिसेंट की होनी चाहिए। और अगर हो सके तो जो फॉर्म चूँकि 2016 का है, बहुत पहले का हो चुका है ये, तो उस टाइम की फ़ोटो नहीं भी होगी तो चलेगा, यदि किसी के पास हो तो वो भी एक दो रख सकते हैं, ठीक है। और अपने ओरिजिनल आधार कार्ड ज़रूर रखें, क्योंकि आपको पता है हर जगह आधार कार्ड मान्य है, सब चीज़ की फ़ोटोकॉपी आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। फॉर्मल ड्रेस में जाएं, ठीक है, आप जो भी यूनिफॉर्म आप यूज़ करें, ठीक। तो इससे सारी चीज़ें हैं, आप सब लोग इसको ध्यान में रखिएगा। तो इससे संबंधित यही आपको न्यूज़ देनी थी। और जितने लोग भी देखिए 2016 के ये परिणाम जारी हुए हैं, आपने देखा था अभी जूनियर असिस्टेंट का जो है उसका डिक्लेयर हुआ था, तो जो आपके कंबाइंड टेक्निकल सर्विस एग्ज़ाम है उसके भी एग्ज़ाम जल्द ही कराए जाएंगे, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में आपको यही जानकारी देनी थी। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।